Hi everyone and welcome to educaptain. तो कैसे हो भाई आप सब? भाई आप लोगों को जो बोर्ड एग्जाम में मैथ्स के पेपर में 80 में से 80 मार्क्स दिलाने का प्रॉमिस कर रखा है ना, उसी सिलसिले में हम LPP के चैप्टर पे पहुंच चुके हैं। और जो बच्चे सिर्फ पास होने की सोच रहे हैं कि सर कैसे भी करके बस पास हो जाएं, उनके लिए चैप्टर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और ये चैप्टर पेपर में कैसे पूछता जा, पूछा जाता है, कैसे क्वेश्चंस आते हैं, कहाँ प्रैक्टिस करनी है और बाकी चैप्टरों का क्या, आइए सब समझते हैं बिना किसी देरी के। देखो भाई, सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं इस चैप्टर के अंदर कि पेपर में क्वेश्चन कैसे इसका आता है। देखो भाई, इस चैप्टर के अंदर ना आप लोगों का दो एमसीक्यू और एक तीन मार्क का क्वेश्चन, ये पांच मार्क्स ऐसे पक्के होते हैं। मैं ऐवे ही नहीं लिख देता कि यहाँ पर जो मैंने आपको लिख कर दिखा रखा है कि पांच मार्क्स पक्के, वो इसलिए लिख के दिखा रखा है क्योंकि वो बनेंगे, प्रैक्टिकली बनेंगे। दो एमसीक्यू और एक तीन मार्कर क्वेश्चन ये बनता है तब जाके आपके फाइव मार्क्स बनते हैं। या कभी-कभी CBSE के मन में आता है तो वो सीधा एक फाइव मार्क्स का क्वेश्चन दे देती है ग्राफ वाला, दैट्स इट. इसके अलावा और कुछ नहीं पूछा जाता, बेफिक्र रहो। अब ये दोनों की प्रैक्टिस कैसे करनी है मैं पूरी इस वीडियो में बताने वाला हूँ, बेफिक्र रहो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अच्छा एक चीज़ और कि भाई बाकी चीज़ें कहाँ से होंगी, तो भाई ये रहा हमारा टाइम टेबल, जिस टाइम टेबल को फॉलो करके हम चीज़ें कवर कर रहे हैं, जिसमें सबसे पहले integration, application, differential, vector, matrices, relation, function तक सब कवर हो चुका है। ये रही उनकी वीडियो। और भी अगर किसी चीज़ में डाउट हो कि NCERT से कौन से सिलेक्टेड क्वेश्चंस करने हैं, उसकी भी वीडियो डाल रखी है। और आपको यहाँ यूट्यूब का प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, क्लिक करके जाके देख सकते हो। बात रही कि अगर आपको मुझसे पर्सनली interact करना हो, बात करनी हो कि सर ये डाउट है वो डाउट है, ग्रुप में आपको क्वेश्चंस भेजने हो ताकि आपको सॉल्यूशन भी मिल पाए, तो भाई ये रही मैथ्स की महफिल, यहाँ पर आके आप जुड़ सकते हो। यहाँ पर हर एक चीज़ जो वहाँ पर क्वेश्चंस करवा रहा हूँ ना, ये जो ये पढ़ा रहा हूँ ये सब, उसकी प्रैक्टिस के लिए यहाँ क्वेश्चन भी तैयार है। ड्राइव का लिंक अपलोडेड है, ये क्लिक करोगे सीधा आप प्रैक्टिस क्वेश्चन की पीडीएफ पे चले जाओगे, आप देख सकते हो। यहाँ पे क्लिक करोगे और इसको आप डाउनलोड कर सकते हो, बिल्कुल भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली किसी भी किसी चीज़ में। चलो भाई शुरू करते हैं सारी चीज़, अगर आपको समझ में आ गई है तो back to the topic of LPP. देखो भाई, इस LPP के टॉपिक के अंदर हमें क्या और कैसे पढ़ना है, सबसे पहले हमें ना इसकी थ्योरी पता होनी चाहिए, बेसिक थ्योरी, क्योंकि एमसीक्यू अगर पेपर में आ रहा है तो थोड़ी बहुत थ्योरी टीचर एक्सपेक्ट करता है कि आपको पता हो। मैं बहुत ज़्यादा डेप्थ में नहीं जाना चाहता हर चैप्टर में, मैं आपको ये कह रहा हूँ क्योंकि मैं आपको अप्रैल में, जून या अक्टूबर नवंबर में नहीं पढ़ा रहा हूँ, मैं आपको पढ़ा रहा हूँ बोर्ड से सात आठ दस दिन पहले, तो उसके अंदर हमें चीज़ें कितनी कवर करनी है उसको ज़रा ध्यान से सुनिएगा। देखो भाई, सबसे पहले आपने देखा होगा कोई भी कोई भी आपका LPP Linear Programming problem आ रही है तो वो लीनियर फंक्शन में होती है, यानी x और y जो भी वेरिएबल होते हैं ये सब लीनियर होते हैं। बात समझ में आ रही है? ठीक है भाई, अब शुरू करते हैं। इसमें ना एक z फंक्शन होता है, z तो हम लिखते हैं, इसको आप किसी भी नेम से रीनेम कर सकते हो।
ये आपका एक ऑब्जेक्टिव फंक्शन होता है। क्या होता है एक ऑब्जेक्टिव फंक्शन। अब इसे ऑब्जेक्टिव फंक्शन क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये आपको ना ऑप्टिमल वैल्यू प्राप्त करने के लिए होता है। अब ऑप्टिमल वैल्यू क्या होती है? या तो वहाँ से आपको मैक्सिमम मिले या तो वहाँ से आपको मिनिमम मिले, उसे आप जेड बोलते हो। क्लियर है ये वाली बात? उस आप कुछ लोग जी भी बोलते हैं, उसकी कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर a x plus b y करके इक्वेशन होती है, यही वो इक्वेशन है जिसको आप ये ऑप्टिमल वाली बात बोल रहे हो। ठीक है भाई, यहाँ या तो मैक्सिमम आता है या मिनिमम आता है या दोनों भी आ सकते हैं, सबकी बात करूंगा। और ये जो x और y है इन्हें हम डिसीजन वेरिएबल बोलते हैं। डिसीजन वेरिएबल क्यों बोलते हैं? क्योंकि इससे हमें डिसीजन लेने में हेल्प होती है। ठीक, सही है भाई। अब ये x और y कहाँ से आते हैं ये समझो। इसके लिए लगता है subject to constraint. Subject to constraints क्या होती हैं? यहाँ पर कुछ सेट ऑफ इक्वेशंस होती हैं जिनको यूज कर कर हम सॉल्व करते हैं। अभी एक क्वेश्चन कराऊंगा तब ज़्यादा अच्छे से चीज़ समझ में आएगी। देखो ये रहा, जैसे कि z दिखाई दे रहा है आपको, ये आपका ऑब्जेक्टिव फंक्शन है जिसमें आपको मैक्सिमाइज पूछा है। अगर आपसे कोई बोले z किसके लिए यूज़ होता है तो ऑप्शन आता है पेपर में मैक्सिमम करने के लिए, मिनिमम करने के लिए या ऑप्टिमल करने के लिए। तो आप मैक्सिमम मिनिमम नहीं लगाओगे, आप ऑप्टिमल लगाओगे, क्योंकि आप मैक्सिमम लगाते हो तो ये इंडिकेट करता है कि सिर्फ मैक्सिमम, मिनिमम लगाते हो तो सिर्फ मिनिमम, नहीं, ये ऑप्टिमल होता है। मैक्सिमम मिनिमम तो क्वेश्चन पर डिपेंड करता है। अच्छा, ये इस चीज़ को सब्जेक्ट टू कंस्ट्रेंट बोला जाता है जो यहाँ पर लिखा हुआ है। ठीक है, अब इन सिंबल्स के बारे में हमें पता है, बाकी और डिटेल में हम इसके बारे में बात करेंगे। ठीक है भाई, अच्छा ये चीज़ हमें समझ में आ गई सर। अब इसके बाद सब्जेक्ट टू कंस्ट्रेंट भी आ गया। अब उसके बाद बनता है ग्राफ। अभी जो ग्राफ बनता है ना, मान लो रैंडम कोई भी हमने ऐसी ग्राफ बना दिया है, मैं कुछ भी बना रहा हूँ अभी क्योंकि मुझे सिखाना है, ठीक है। उसके बाद ना कुछ शेडेड रीजन आते हैं। अभी शेडेड रीजन कैसे आते हैं सब डिस्कस करूंगा, थोड़ा रुकते चलो। जो शेडेड रीजन आते हैं ना, जिस भी एरिया पे बाउंड हो रहे हैं, जैसे ये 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 पॉइंट, तो इन पर्टिकुलर पॉइंट्स को ना कॉर्नर पॉइंट बोला जाता है। क्या बोला जाता है? कॉर्नर पॉइंट्स। ठीक है भाई, अब ये कॉर्नर पॉइंट्स ही हेल्प करते हैं आपको ये एक्स और वाई वाली बात के लिए। ये कॉर्नर पॉइंट्स ही एक्स और वाई होते हैं और इसी को उस जेड में पुट करा जाता है ताकि मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू मिल सके। रुकते चलो, सब समझ में आएगा। अब ये कर्व तो सर समझ में आ गया, इसमें भी कुछ खास बात है क्या? यस, जब किसी इसी किसी भी क्वेश्चन का आंसर निकल कर आ रहा है, किसी भी क्वेश्चन का, मान लो आपने सॉल्व करा, मैक्सिमम वैल्यू पूछी है आ गई, मिनिमम पूछी है आ गई, तो उसे आप बोलोगे ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम। क्या बोलोगे? ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम। ठीक है भाई, अब यहां पर भी एक प्रॉब्लम है कि भाई ये जो बाउंडेड है ना, इसका भी नाम रखा हुआ है इन लोगों ने। बाउंडेड मतलब ये जो शेडेड है, जो अपना सॉल्यूशन एरिया है, जो अपना सॉल्यूशन एरिया है। इसे फीजेबल रीजन भी बोलते हैं कुछ लोग, फीजेबल रीजन। ध्यान से सुनो, ये चीज़ें पेपर में एकदम से नहीं पूछी जाती, इसलिए ज़्यादा डिटेल में नहीं जा रहे, बस पता होना चाहिए। इसे फीजेबल रीजन बोलते हैं। और इसके आउटसाइड जो भी बच गया, जितना भी बच गया, सब आपका इनफीजेबल है, ये बात याद रखिएगा। यानी जो आपका सॉल्यूशन का पार्ट है वो फीजेबल है और सॉल्यूशन के पार्ट से बाहर जितना भी कुछ बैठा हुआ है सब इनफीजेबल है। अब बात आती है ये ड्रॉ कैसे होता है, ये बनता कैसे है, पहले इसका बेसिक समझेंगे। उससे भी पहले एक छोटी सी चीज़ देखो भाई, अपने पास ना एरिया दो तरीके से आते हैं। ये जेड, एक आता है बाउंडेड और एक आता है अनबाउंडेड, ठीक है। एक आता है बाउंडेड और एक आता है अनबाउंडेड, ठीक है। ध्यान से सुनते जाना। अब बाउंडेड में क्या होता है और अनबाउंडेड में क्या होता है, इसको थोड़ा ध्यान से सुनो। देखो भाई, बाउंडेड आपको समझ में आ गया कि सर वो कहीं ना कहीं से इस तरीके से कवर होगा कि ऐसे बाउंड हो जाएगा, ठीक है। अनबाउंडेड जो है वो थोड़ा सा ओपन रहेगा कुछ इस तरीके से। अब इन दोनों में एक बात समझने वाली है, बाउंडेड में ना आपका मैक्सिमम आंसर भी आता है एंड मिनिमम आंसर भी आता है, कोई एक नहीं दोनों आते हैं। हाँ, वो क्वेश्चन वाला एक ही चीज़ पूछ रहा है तो अलग बात है, बट इसमें मैक्सिमम भी आता है और मिनिमम भी आता है। अनबाउंडेड में मैक्सिमम और मिनिमम आता है, कोई एक ही चीज़ आती है। और कभी-कभी तो ऐसा होता है कि भाई इनमें से एक ही चीज़ बन पाएगी और उसको भी चेक करना पड़ता है। यानी इसमें हमें मैक्सिमम और मिनिमम के लिए नीड टू बी चेक होता है, नीड टू बी चेक, दोनों नहीं होते, एक ही होता है और उसको भी चेक करने की ज़रूरत पड़ती है। वो चेक कैसे होता है मैं अभी क्वेश्चन करवाऊंगा तब ज़्यादा समझ में आएगा, बट अभी छोटी सी एक डिटेल सुन लो। जैसे कोई भी जेड है, ठीक है, आपने कॉर्नर पॉइंट्स पुट करे, एक वैल्यू आ गई m और दूसरी वैल्यू आ गई m। मान लो m है मैक्सिमम, m मत बोलो इसे n बोल लो, ठीक है, ये मैक्सिमम है और ये मिनिमम है, ओके। तो आपने क्या करा, आपको ये चीज़ चेक करनी है, A X plus B Y अगर मैक्सिमम के लिए है तो आप बोलोगे ग्रेटर देन m, और अगर ये चीज़ मिनिमम के लिए हुई तो आप बोलोगे A X plus B Y less than N, ठीक है। जो भी आपका ग्राफ बना है उसी के अंदर इसको भी ड्रॉ करो, इसको भी ड्रॉ करो, ठीक है, ध्यान से सुन लो, जो भी ग्राफ बना है उसके अंदर इसको ड्रॉ करो। अगर कोई कॉमन पॉइंट आया, ध्यान से सुनना मेरी बात, अगर कोई कॉमन पॉइंट आया तो मैक्सिमम वैल्यू नहीं आएगी। ऐसे दोनों में है सेम बात। अगर कॉमन पॉइंट आया, लिख देता हूं हिंदी में, अगर कॉमन पॉइंट आया तो आंसर नहीं आएगा, तो आंसर नहीं आएगा। इस बात को दोहराओ मेरे साथ, अगर कोई कॉमन पॉइंट आ गया तो आंसर नहीं होगा, बट अगर कॉमन पॉइंट, ध्यान से सुनो, कॉमन पॉइंट नहीं आया, अलग से आंसर आ गया तो आंसर होगा, यानी उल्टी बात चलती है इसके अंदर। अगर कॉमन पॉइंट आ रहा है तो आंसर नहीं आएगा, और आंसर कब आएगा? जब कॉमन पॉइंट नहीं आएगा। उल्टा चलना है, बस इतना याद रखो। अब चलते हैं इसके ग्राफ वाली बात पे। देखो सबको बेसिक लाइन ड्रॉ करने आती है, तीन तरीके की लाइनें ज़्यादा आती हैं पेपर में। एक तो आती है ये वाली, ठीक है, सुन लेना फिर क्वेश्चन पे चलते हैं, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना है, जो पेपर में आ रहा है सिर्फ उसकी बात करते हैं, ठीक है, ओके। अब इसके अलावा मान लो एक लाइन और बनती है, ऐसा करते हैं इसको ना, थोड़ा सेम ही बात है तो बस इनइक्वालिटी को चेंज करते हैं और इस तरीके से, और एक ये वाली लाइन बड़ी बनती है भाई, ये कंफ्यूज करती है बच्चों को, तो ये तीनों को सिखा देता हूँ, ठीक है। फिर सीधा चलूँगा क्वेश्चन की फुल प्रेजेंटेशन के साथ कि कैसे पेपर में उसे कर कर आते हैं, ठीक है भाई। और पेपर में हो सकता है एक मार्क्स का क्वेश्चन आए एमसीक्यू में और चार नंबर की सीधा केस स्टडी आ जाए, तो केस स्टडी के लिए बिल्कुल लाइट लेवल पे इक्वेशन भी अपने को पता होनी चाहिए, उसका भी डिस्कशन कर देंगे। और वैसे क्वेश्चन को मैं सैम्पल पेपर में भी डिस्कस करने वाला हूँ, तो ये नहीं है कि LPP देख गए और चल गए, सैम्पल पेपर भी कर लेना मेरे साथ आके। अब देखो भाई, कभी भी ऐसे सवाल आए तो इसको पहले लिख लो, ठीक है, फिर ऐसे बॉक्स बना लो और अब इनको अपने हिसाब से फिल करो जो आपको अच्छा लगता है, कलर जच नहीं रहा है, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ ज़ीरो रखता हूँ, यहाँ भी ज़ीरो रखता हूँ, डिपेंड ऑन द क्वेश्चन की क्या पूछा गया है। तो x की जगह ज़ीरो रखा तो ये दो आ गया, यहाँ तीन आ गया, ठीक है। अब क्या करना होता है, ग्राफ पे इसे ड्रॉ करो, ज़ीरो पे दो, तीन पे ज़ीरो, तो ये लाइन कुछ ऐसी बनती है। अब समझना, अब या तो आंसर ये वाला होगा या आंसर ये वाला होगा, कोई एक ही आंसर हो सकता है। तो आपको ना इस लाइन के इधर या उस लाइन के उधर एक पॉइंट उठाना होता है। तो हर बच्चे ने रट रखा होता है क्योंकि उसको इजी लगता है, सर मैं तो ओरिजिन उठाऊंगा, मैं तो ओरिजिन उठाऊंगा। अब जब उसने ओरिजिन उठा लिया, सीधा ओरिजिन उठा लिया उसने, तो ज़ीरो ज़ीरो को क्या करता है वो इस इक्वेशन में पुट करता है और चेक करता है कि क्या ओरिजिन उसके हिस्से की बात कर रहा है। समझते हैं, आ जाओ पुट करो इसमें, दो गुणा ज़ीरो प्लस तीन गुणा ज़ीरो, अपने को पता है ज़ीरो ही आना है। इस इनइक्वालिटी को देखो बस, तो ये वाली जो इनइक्वालिटी है ना लेस देन वाली, तो ज़रा देखो ज़ीरो क्या छः से छोटा होता है? यस, ट्रू है ये बात। अगर ये बात सच्ची निकलती है तो इसका मतलब ये ट्रू है। अगर ये व्यक्ति इससे सच बोल रहा है, इस लाइन से सच बोल रहा है, तो इसको जाके गले लगा लेगा, इसको जाके गले लगा लेगा, ऐसे कर देगा, हाँ जय भाई मैं तेरे पास आ रहा हूँ, आजा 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 आजा, आ गया। क्लियर है ये वाली बात, सिंपल इस तरीके से करना है। लेकिन अब ये ऊपर नहीं जाएगा, ठीक है। अब अगर मान लो सर इसने झूठ बोला होता तो, अभी रुक जाओ इसको भी चेक करते हैं, इधर आ जाओ, सेम केस है, सेम केस है, सेम इक्वेशन बनेगी, सेम।
x की जगह ज़ीरो ज़ीरो तीन। अब ध्यान से सुनना, यहाँ पर एक थोड़ा सा अलग केस आएगा। जब इसके नीचे इक्वल होता है, इलेवेंथ की बात है, जब इसके नीचे इक्वल होता है ना तो लाइन सीधी बनती है, जब इसके नीचे इक्वल नहीं होता तो लाइन ऐसे डॉटेड बनती है। ये बात याद रखना। अब डॉटेड बनेगी, पर चेक करने का तरीका वही है। अब जब इसमें आप ज़ीरो ज़ीरो रखोगे तो देखो दो into zero zero, zero into तीन जीरो, जीरो क्या छः से बड़ा होता है? ये बात फॉल्स हो गई। अब समझना, अब इस पॉइंट ने, इस ज़ीरो ने इस लाइन से झूठ बोल दिया, इस लाइन ने इससे झूठ बोल दिया, तो ये बोलेगा नहीं मैं तेरे से दूर जा रही हूँ, मैं तेरे से दूर जा रही हूँ, तो इसका मतलब अब आंसर होगा ऊपर वाला, अब आंसर होगा ऊपर वाला। इस तरीके से चीज़ें शेड होती हैं। सबसे इंपॉर्टेंट जो हर बच्चा गलत करता है, ये वाली लाइन। अगर ये चीज़ क्लियर हो गई है तो अगली लाइन अगले पेज पे सिखाता हूँ, ठीक है भाई। देखो मैं इसका शॉर्टकट भी बताऊँगा। देखो भाई सबसे पहले तो इसको लिख लो, x माइनस टू वाई बराबर ज़ीरो, तो x बराबर टू वाई आ गया। इस लाइन की ना एक खास बात होती है कि ये ओरिजिन से पास थ्रू होती है। अब इसके आगे आपकी इच्छा है कोई भी पॉइंट रख लो। देखो भाई मैंने रखा y की जगह एक, तो ये आया दो, दो पे रखा तो चार, माइनस भी रख सकते हो। अब जब मुझे पता लग गया कि ये ओरिजिन से पास थ्रू होगी तो मुझे पता है लाइन ऐसे ही आएगी। सर गलत बना दी, कोई बात नहीं, मिटा के दोबारा बना देते हैं, ठीक है, कोई बात नहीं, पूरा हटाओ भाई, पूरा हटाओ। ये गलत बन जाती है क्योंकि ये बोर्ड की बात है, कोई बात नहीं। ये लाइन ये लो ऐसे बना, अरे बे तेरी ऐसी की तैसी बेइज्जती करा रहा है मेरी, रुक जाओ भाई एक सेकंड रुक जाओ, अब बनेगी ये, ठीक है, हाथ लग गया मेरा, ये तो लाइन तो बनी गई थी, अब ठीक है, हाँ अब ठीक है, देखा बन गई ना। अरे बनेगी कैसे नहीं, इसकी ऐसी की तैसी। आ जाओ सवाल पे देखते हैं भाई, ये लाइन यहीं से क्यों गई। देखो दोनों या तो पॉजिटिव है या अगर रखे तो दोनों नेगेटिव है, मतलब फर्स्ट और थर्ड क्वाड्रेंट, लाइन ऐसे ही जाएगी और ओरिजिन से क्यों पास थ्रू हुई है आप देख सकते हो। अब समझो, शॉर्टकट करना है बिना कुछ करे, एक बात बताओ, इसको ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, इसको क्या मैं ऐसे लिख सकता हूँ, हाँ या ना? ध्यान से देखो, बहुत ध्यान से देखो भाई, चीज समझ में आ गई। अब क्या करना है, अब आप यहां से या यहां से जो आपका मन करे ना वो पॉइंट उठा लो, जो मन करे। अब याद रहे ओरिजिन नहीं उठा सकते, इस लाइन में ओरिजिन को नहीं उठा सकते, ये बात बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसमें ओरिजिन को नहीं उठा सकते आप, ठीक है भाई, कोई दिक्कत नहीं है। माइक चेक कर रहे थे भाई कि ये आवाज़ तो क्लियर आ रही है ना, हेलो, हाँ ठीक है भाई। ओरिजिन जो है उसको पुट नहीं कर सकते क्योंकि ओरिजिन तो खुद एक लाइन पे है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से टू को उठा लिया, थ्री को उठा लिया, फोर को उठा लिया, वन को उठा लिया, व्हाटएवर, यहाँ से भी वन को उठा लिया, टू को उठा लिया, थ्री को उठा लिया, जो आपका मन करे उसको उठाओ। तो ऐसा करते हैं, यहाँ से मैंने उठाया टू कोमा जीरो। अब इस टू कोमा जीरो को ज़रा इसमें पुट करो, पुट करो ज़रा, टू ज़ीरो। आप बताओ टू ज़ीरो से बड़ा होता है या नहीं होता? यस सर होता है, ये बात तो ट्रू है। ये ट्रू लब है इसका, तो इसकी तरफ आ जाएगा आंसर। ये लो जी आ गया आंसर इसकी तरफ। और क्या चाहिए भाई? क्लियर हो गई ये वाली बात? क्लियर हो गई, हाँ या ना भाई? जब इसने इससे सच बोला है तो ये इधर आ गया। सर अगर मैं यहाँ का पॉइंट लेता तो ले भाई ज़ीरो कॉमा दो लेके देख ले, तू रख इसमें ज़ीरो कॉमा दो, एक्स की जगह ज़ीरो उधर दो। अब बताओ ज़ीरो क्या चार से बड़ा होता है? तो इस पॉइंट ने इसको धोखा दिया, झूठ बोला, तो ये बोल रहा है मैं चला नीचे वाले की तरफ, तो ये फिर से नीचे ही तो आया। तो किसी भी तरीके से करो आंसर वही आता है, कुछ फर्क नहीं आता, इस बात को ध्यान रखना। अब एक शॉर्टकट क्या था ये सुन लो। जब ऐसे करके इक्वेशन बनती है ना, तो जिस तरफ इनइक्वालिटी ने अपना मुंह खोला हुआ होता है, मुंह खोला हुआ होता है, उसी तरफ आंसर चला जाता है। तो x की तरफ देखो ग्रेटर देन है ना, तो आंसर आपका किस तरफ हो गया? X की तरफ। देखो शेड किसकी तरफ है? X की तरफ है। किसकी तरफ है? X की तरफ, x की तरफ। बोलो बात समझ में आ गई? अगर यही इनइक्वालिटी को मैं रिवर्स कर दूं तो आंसर y की तरफ हो जाएगा। बोलो ये सारी बातें क्लियर हो गई? ऑप्टिमाइजेशन क्या होता है, डिसीजन क्या होते हैं, लाइंस कैसे बनती हैं, ये सब चीज़ें क्लियर है। बैक टू द क्वेश्चंस, चलो आ जाओ भाई क्वेश्चंस पे आ जाओ। ये रहा आपका क्वेश्चन। क्वेश्चन हमने पहले ही बना दिया था, दोबारा बना लेते हैं इसे। चलो सबसे पहले आप लिखोगे जो भी आपसे पूछा है। मैक्सिमम तरीका बता रहा हूं आप सॉल्व करने का, 600x प्लस 400y, ठीक है। फिर जो भी सब्जेक्ट टू कंस्ट्रेंट है उन्हें सॉल्व करना है, तो उनको लिख भी लो एक एक करके। X plus two y less than और इक्वल टू बारह, two x plus y less than और इक्वल टू बारह, और x plus one point two five y, इससे घबराना मत, ठीक है भाई। अब क्या करना है, x comma y greater than और इक्वल टू ज़ीरो, एक एक करके ना जितनी लाइनें उन्हें ड्रॉ कर लो, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने लिखा x plus two y less than बारह, फिर मैंने लिखा two x plus y less than बारह, और फिर मैंने लिखा x plus one point two five y greater than five. अब क्या करना है, एक एक करके इसको बॉक्स बना लो, आपकी मर्जी है इक्वल टू लिखना है या नहीं लिखना है। प्रॉपर नीट एंड क्लीन तरीका बताऊंगा इसको करने का। एक बार x की जगह जीरो रख दो, एक बार y की जगह, बाकी आप कोई और पॉइंट भी रखते हो मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मेरे को अच्छा लगता है इसलिए मैंने रख लिया। X की जगह ज़ीरो रखा, y की जगह छः आ जाएगा, y अगर ज़ीरो हुआ तो x बारह आ जाएगा, ठीक है भाई। चलो इधर आ जाओ एक एक करके, अभी टू वर्ड वो वर्ड सब चेक करेंगे। देखो भाई x की जगह ज़ीरो रखा, y आ गया बारह, y की जगह ज़ीरो रखा, x आ गया छः, सिंपल। इधर आ जाओ, x की जगह ज़ीरो रखा, y आ गया चार। भाई इतनी तो मल्टीप्लाई अपने को आनी चाहिए, मेरे को तो आती है, आप देखो अपना। Y की जगह ज़ीरो, x कितना आएगा पाँच, ठीक है। सारे पॉइंट आ गए। अब इसी में ना आपको चेक करना होता है टू वो वाली बात भाई, ओरिजिन वाली बात। इसमें वो वो वाला केस तो नहीं है ना, ये जो पीछे वाला भी केस सिखाया था मैंने आपको, ये वाला केस तो नहीं है, तो सोचना भी नहीं है, डायरेक्ट आ जाओ। तो टेकिंग हमने करी ज़ीरो ज़ीरो की, तो ज़ीरो ज़ीरो जब इसमें पुट होगा तो ज़ीरो प्लस ज़ीरो तो ये क्या हो गया सर, ज़ीरो जो है वो बारह से छोटा है, तो ये बात आ गई ट्रू, ये बात आ गई ट्रू, तो ये ट्रू लव है इसका, तो ये हो जाएगा टूवर्ड द ओरिजिन। क्या हो जाएगा बच्चे, टूवर्ड द ओरिजिन. तो भाई ये टूवर्ड द ओरिजिन हमारा आंसर हो गया। अब समझो बाकियों को, मैं ग्राफ ऑलरेडी बना रखा हूँ आप लोगों के लिए, क्योंकि उतना ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना है, मैंने खुद बनाया आप लोगों के लिए सुबह सुबह। देखो भाई ये अपना प्रॉपर एक ग्राफ बनाया, मैं एक एक करके लाइन एक्सप्लेन करूँगा। सबसे पहले आप ये वाली लाइन देख सकते हो, ठीक है, two x plus y less than बारह वाली। देखो टू एक्स प्लस वाई, अच्छा मैंने दूसरी वाली बता दी, कोई बात नहीं, ये रही एक्स प्लस टू वाई वाली, ये रही ना ये लाइन, ये वाली, इस लाइन की बात हो रही है, ये देखो, ठीक है। जब ये लाइन ड्रॉ करी, ये टूवर्ड आ रही है ना, तो देखो इसको मैंने नीचे की तरफ इतना सा एरो बनाया, इतना सा एरो बनाया। अब देखो मैंने ग्राफ चाहे पहले बनाया, बट मैंने यहाँ देखो क्लीन करके लिखा कि ये लाइन कौन सी है, क्यों लिखा, पूरी बात सुनते चलना। पहली लाइन बन गई, अब आ जाओ इधर दूसरी लाइन में चेक करते हैं। लाइन वहाँ बनाई हुई है, आप देख रहे हो, ज़ीरो ज़ीरो कैसे पुट करा भाई, फिर से ज़ीरो ज़ीरो रखा, फिर बारह आ गया। सर ये भी ट्रू आ रहा है, तो ये भी पूरा लिखो टूवर्ड द ओरिजिन, क्योंकि ये लाइन टूवर्ड द ओरिजिन की तरफ आ रही है, ठीक है भाई। आ जाओ देखो, अब ये वाली लाइन है ये, हम्म, ये भी नीचे की तरफ आ रही है, देखो इसका भी एरो यही है, इसका भी एरो यही है, ठीक है भाई। अब क्या करना है, पूरी बात ध्यान से सुनना। अब क्या करना है, लास्ट वाली लाइन, इसमें भी ओरिजिन लो। अब इसमें हो गई गड़बड़, इसमें जब आपने ज़ीरो रखा तो ये आ गया बड़ा, तो इसका मतलब ज़ीरो पाँच से बड़ा तो होता ही नहीं है, तो ये बात हो गई फॉल्स, इसने इससे झूठ बोल दिया, तो ये जाएगा अपवर्ड द ओरिजिन. अब ये अपवर्ड जाएगा अगर ओरिजिन से, तो ये वो लाइन है, ये देखो किस तरफ जा रहा है, ऊपर की तरफ, ऊपर की तरफ। बात समझ में आ रही है? अब मैं इन सबको एक साथ दिखाने वाला हूँ, तो ध्यान से देखना। देखो भाई सारा ग्राफ ड्रॉ है आपके सामने और हर एक लाइन पे मैंने लिखा है कि कौन सी लाइन कौन सी है। देखो ये वाली लाइन, देखो ध्यान से सुनना, ये इस तरफ आ रहा है, हाँ या ना, इस तरफ आ रहा है, नीचे वाला भी इस तरफ आ रहा है, ये ऊपर की तरफ जा रहा है। तो सब में कॉमन पार्ट एक ही है जो आप देख पा रहे हो, ये वाला, ठीक है, ये वाला पार्ट कॉमन है, ये वाला पार्ट कॉमन है, देख सकते हो आप, ठीक है। अब इस पार्ट में अगर आप नोटिस करोगे तो आप ऐसे बोलोगे common shaded region is our feasible solution, ठीक है, बाउंडेड एंड फीजेबल भी बोल सकते हो, ठीक है, बाउंडेड भी है ये। अब इसके अलावा इसमें समझना क्या है वो थोड़ा ध्यान से सुनो। देखो भाई, आप अगर ये चीज़ प्रॉपर ग्राफ पे बनाओगे, क्योंकि मैंने स्केल से बनाई है फिर भी समझ आ रही है, आप इसे प्रॉपर ग्राफ पे बनाओगे तो आपको ना ये वाला पॉइंट बड़े आराम से मिल जाएगा, क्योंकि ग्राफ पर ये सीध में दिखाई देता है, ये एक्स की सीध में है, ये इधर से वाई की सीध में है, तो आराम से पता लगता है कि ये चार कॉमा चार होगा, ये क्या होगा, चार कॉमा चार। लेकिन अगर पेपर में आप फंस जाओ आप फंस जाओ, आपको समझ में ना आए कि ये दोनों का इंटरसेक्शन पॉइंट क्या होगा, तो आप क्या करना, लेट से इस वाली इक्वेशन की लाइन ये है और इस वाली इक्वेशन की लाइन ये है, तो आप इन दोनों इक्वेशन, आप तभी मैं कह रहा हूँ कि लाइन पर ना हमेशा लिखते चलो कि वो इक्वेशन कौन सी है, वो इक्वेशन कौन सी है। इससे क्या हेल्प होगी कि अगर आप फंस गए और आपको ये ये कॉमन पॉइंट नहीं मिल पा रहा, तो आप इन दोनों लाइंस को, जिसकी जो भी इंटरसेक्शन लाइन है, जो भी इंटरसेक्शन लाइन है, उसको आप किससे सॉल्व कर सकते हो। पूरी बात सुनना, किससे सॉल्व कर सकते हो? सिंपली एलिमिनेशन मेथड से टेंथ क्लास, एक्स और वाई की वैल्यू निकालना, बात खत्म। एक्स प्लस टू वाई बराबर दस, टू एक्स प्लस वाई बराबर पंद्रह, सॉल्व कर दीजिएगा इसको, ख़त्म बात। और कुछ सोचो ही मत इससे ज़्यादा, डायरेक्ट हो जाएगा ये, ठीक है। चलिए देखते हैं इसको। ये वाली चीज़ क्लियर हो गई, ग्राफ का पॉइंट समझ में आ गया। अब हमारे को मिलेंगे कॉर्नर पॉइंट्स। क्या मिलेंगे? कॉर्नर पॉइंट्स, और इसे हम पुट करेंगे z में। किस में पुट करेंगे? Z में। आ जाओ देख लेते हैं। ये रहे 600 और 400 y, 600 x 400 y। Corner point उठाओ एक एक करके। सबसे पहले a वाला है, a कितना है? ज़ीरो कॉमा छः, b कितना है? चार कॉमा चार। कैसे आया मैंने आपको अभी बताया। c बताओ, c है छः कॉमा ज़ीरो, एक्स एक्सिस पे है। d कितना है सर? d ये रहा पाँच कॉमा ज़ीरो। ई कितना है? ई, ई है सर ये वाला चार वाला, तो ज़ीरो कॉमा चार। अब इसको पुट कर दो, छः करो भाई। देखो इसका मतलब होता है x की जगह ज़ीरो, y की जगह छः, x की जगह ज़ीरो, y की जगह छः, छः चौक चौबीस सौ, ठीक है। अब करो छः चौक चौबीस, चार चौक सोलह, चार हज़ार, कितना आ गया? चार हज़ार। अब करो छः छः छत्तीस सौ, पाँच छः तीन हज़ार, चार से करो चार चौक सोलह सौ। क्या पूछा था क्वेश्चन ने, मिनिमम या मैक्सिमम? मैक्सिमाइज करना है, तो भाई इसका मैक्सिमम आंसर हो गया चार हज़ार। तो आप लिखोगे z is maximum या z has maximum value, z has maximum value four thousand at four four, at four four, मतलब चार और चार पर उसकी वैल्यू मैक्सिमम है। इतना करने से आपको तीन नंबर मिल जाते हैं, ठीक है भाई। अब इसके अलावा क्या कुछ और पूछ सकता है भाई? ज़्यादा से ज़्यादा आपसे ये चीज़ पूछ लेता है कभी कभार क्वेश्चन में ना, सिर्फ ऐसी लाइन दे देता है बस इतनी। तो आप इसको कैसे ड्रॉ करोगे? सर ये तो दो है, तो x बराबर दो यहाँ होता है, लाइन सीधी ड्रॉ करना। इसमें कोई ग्राफ के बारे में मत सोचना, इसमें ग्राफ के बीच बीच में आती हैं ये लाइनें, तभी जिक्र करते हुए चल रहा हूँ मैं आपके साथ। अब इसमें भी ज़ीरो रख के देखो, ज़ीरो बड़ा आ रहा है, तो ज़ीरो क्या दो से बड़ा होता है? ये बात तो फॉल्स है, इसलिए इसका आंसर इस तरफ आएगा। तो ये कॉमन रीजन में काम आते हैं सब बच्चों के, ठीक है भाई। चलिए बहुत बढ़िया। अब करते हैं अनबाउंडेड का क्वेश्चन, फिर कुछ एमसीक्यू दो तीन सॉल्व करेंगे और बाकी बताऊंगा और कहाँ से कितना करना है। ये अनबाउंडेड का क्वेश्चन लेकर आया हूँ मैं। देखो मिनिमाइज दिया है इसमें, ओके। सबसे पहले लिख दिया मिनिमम, उठा के लिखना है यार, कॉपी पेस्ट वाली बात है। Z बराबर सिक्स एक्स प्लस का सेवन वाई।
सब्जेक्ट टू कंस्ट्रेंट, जब भी इस तरीके की इक्वेशन आती है तो आसानी होती है, बस आपको करने आनी चाहिए। X प्लस टू वाई बराबर टेन है, ठीक है, आ जाओ। टू एक्स प्लस का वाई ग्रेटर देन और एट, एक्स प्लस का टू वाई ग्रेटर देन और इक्वल टू टेन। चलो मुझे कैसे पता लगा ये अनबाउंडेड है, क्योंकि देखो दोनों में ग्रेटर देन का सिंबल है, क्योंकि ये वाला साइन अक्सर फॉल्स को लीड करता है और ये वाला साइन अक्सर ट्रू को लीड करता है, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है ना। चलिए तो अब इसको सॉल्व करते हैं। Two x plus y equal to eight, कैसे करेंगे, आ जाओ। एक बार x को करा ज़ीरो, y आ गया एट, ठीक है। अब अगर y को ज़ीरो करता हूँ तो x कितना आएगा, ध्यान से सुनना सर, x आ जाएगा फोर। मैं तो वही इस तरीके से करता हूँ और फिर वही मैंने ओरिजिन ओरिजिन रखना है, अपने को पता है अब तो सर फॉल्स ही आना है क्योंकि हम सीख चुके हैं। इसमें अगर आप ज़ीरो रखोगे तो ज़ीरो आठ से बड़ा तो होता नहीं है, तो ये बात क्या हो गई, फॉल्स हो गई। क्या हो गई, फॉल्स। अब इसके अंदर लिखेंगे क्या, फटाफट कमेंट में बता दो अगर यहाँ तक वीडियो में आए हो। अपवर्ड द ओरिजिन, क्या लिखेंगे, अपवर्ड द ओरिजिन, क्योंकि इसने <coughs> इसने इससे झूठ बोल दिया, झूठ बोल दिया, ठीक है भाई। आ जाओ अब इधर आ जाओ भाई, फिर से एक्स ज़ीरो वाई पाँच, वाई ज़ीरो एक्स दस, ठीक है। इसमें भी आप ओरिजिन पुट कर सकते हो, वही आएगा ज़ीरो ग्रेटर देन दस, तो इसका मतलब ये भी फॉल्स हो गया, ये भी फॉल्स हो गया। अब भाई अगर आप ज़ीरो कोमा आठ को ग्राफ पे प्लॉट नहीं कर सकते तो प्रॉब्लम है मेरे लिए भाई। देखो ज़ीरो पे आठ ये रहा और फिर चार पे ज़ीरो है, चार पे ज़ीरो ये रहा, तो देखो ये लाइन ड्रॉ हुई है और ये मैंने लाइन लिखी है इसके नीचे, ये ज़रूरी होता है। यहाँ एक्स एक्सिस बताना, ये एक्स्ट्रा इसको कट कर लेना, और ये वाई एक्सिस हो गए, सब मेंशन करना ज़रूरी है। अब ये फॉल्स है तो इसका ऊपर की तरफ जा रहा है एरिया, ऊपर की तरफ, ठीक है। और इस वाले का ये लाइन जो जा रही है, दूसरी लाइन है, ये देख सकते हो आप, ये भी अपवर्ड है, ज़ीरो पे पाँच, पाँच दस पे ज़ीरो, तो ये भी ऊपर की तरफ जा रही है, ठीक है भाई। तो ये अपना बाउंडेड एरिया है ये सारा, ठीक है, sorry unbounded area, shaded region. तो ये जो रीजन है ना, आप क्या बोलोगे, common shaded region is unbounded. अब अनबाउंडेड क्यों लिख दिया सर, पिछले वाला तो बाउंडेड था, तो बाउंडेड वाला तो फिक्स होता है कि इसका आंसर होगा ही होगा, ये फिजिबल सॉल्यूशन है, उसमें कुछ सोचना ही नहीं होता आप लोगों को। लेकिन इस क्वेश्चन में अनबाउंडेड आया तो पहले चेक करने की ज़रूरत है ये मिनिमम या मैक्सिमम जो भी पूछा है वो है भी या नहीं है, तो उस बात को पहले हम कंफर्म करेंगे। आ जाओ, तो सबसे पहले इसमें भी आप कॉर्नर पॉइंट उठाओगे, कॉर्नर पॉइंट हर जगह उठाए जाते हैं, कॉर्नर पॉइंट उठाओ। अब कॉर्नर पॉइंट के लिए ग्राफ होना चाहिए आपके पास, ठीक है, नहीं है भाई ग्राफ होगा तभी तो अच्छे से बता पाओगे, मेरे को तो दिख रहा है क्योंकि मैंने तो अच्छा ग्राफ बनाया है, एक्सपीरियंस है यार। तो ये वाला जो पॉइंट है आपका टू कॉमा फोर है, देख सकते हो आप टू कॉमा फोर है, और ये वाला ज़ीरो कॉमा एट और ये वाला दस कॉमा जीरो। तो ए आ गया आपका ज़ीरो कॉमा एट, लेट से इसे मैं ए बोल रहा हूँ, इसे मैं बी बोल रहा हूँ, इसे सी बोल रहा हूँ। तो बी हो गया दो कॉमा चार, दो कॉमा चार, ठीक है, और सी हो गया दस कॉमा ज़ीरो। सी क्या हो गया? दस कॉमा ज़ीरो। अब इसको आप जेड में पुट कर दो, किस में पुट कर दो? जेड में। मिनिमाइज करना है छः और सात वाई, छः और सात वाई। ध्यान से सुनना है इस क्वेश्चन को। आठ सत्ते छप्पन, इसको ध्यान से रखना। छः दूनी बारह, बारह और अट्ठाईस चालीस, छः दूनी बारह, सात अट्ठे, हाँ ठीक है, एक सेकेंड, ये कुछ गलती हुई है ना, फिफ्टी सिक्स, हाँ लिखा नहीं, और फिर दस से रखो सिक्सटी। तो ये अपना मिनिमम आ रहा है, बट ये नीड टू बी चेक, ठीक है। क्यों चेक करना है? We need to check for minimum value. क्यों चेक करना है? क्योंकि रीजन अनबाउंडेड है। अब देखो भाई, यहाँ है आपको सीखने वाली बात जो आपको नहीं पता है, कईयों को पता भी हो सकती है, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ सबको ही नहीं पता। तो सबसे पहले यहाँ उठाओगे आप ऑब्जेक्टिव फंक्शन, मैं आपके लिए लिख रहा हूँ, पेपर में मत लिख देना, ठीक है। ऑब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव फंक्शन क्या है? Six x plus seven y. तो यहाँ उठाओ six x plus seven y. अब ये ग्रेटर देन आता अगर मैक्सिमम होता, बट मिनिमम की बात है तो लेस देन आएगा चालीस से। बोलो बात समझ में आ गई। अब इसको आप यहाँ ड्रॉ करोगे ऐसे प्लॉटिंग करके, ठीक है। अब अक्सर मैं ज़ीरो यूज़ करता हूँ, बट इस तरीके के पार्ट में मैं ऐसी वैल्यू यूज़ करता हूँ ताकि जो डिवाइड हो सके। तो मैंने क्या करा, x की जगह रखा दो। अब x की जगह दो रखने से देखो क्या हुआ, मैं रफ में आ जाता हूँ या रफ में ही बताता हूँ। Six x plus seven y बराबर चालीस है, छः दूनी बारह, बारह को चालीस में से बारह को माइनस करो अट्ठाईस, अट्ठाईस को सात से भाग कर दो, चार ही तो आया, तो इसका मतलब ये वैल्यू आ गई चार। तो दो रखने पे चार आया और ये भी तो दो रखने पे चार था, तो ये वाला पॉइंट आ गया, ये चीज़ याद रखना। बाकी तो ज़ीरो रख दो, x को ज़ीरो रखने पे y आएगा चालीस बटे सात और y को ज़ीरो रखने पर x आएगा चालीस बटे छः। अब अंदाज़ा ही लेना है और कुछ नहीं, चालीस को सात से भाग करो फाइव पॉइंट समथिंग आएगा, ठीक है। और चालीस को छः से भाग करो, पॉइंट आप अप्रॉक्सीमेट निकालना, फाइव पॉइंट चालीस बटे सात कितना होता है, सत्तू पंजे पैंतीस, सत्तू अट्ठे छप्पन, सत्तू सत्तू उनचास, फाइव पॉइंट सेवन के अराउंड, ठीक है। और इसको डिवाइड करो चालीस बटे छः को, छः छः छत्तीस, छः सत्ते बयालीस, सिक्स पॉइंट सेवन के अराउंड अप्रॉक्सीमेट है। तो ये लगभग लाइन ऐसे जाएगी, ध्यान से देखना। आप अब नोटिस करो ये लाइन ऐसे डॉटेड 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 करके जा रही है। डॉटेड क्यों जा रही है? क्योंकि ये चीज़ है। अब ये लाइन जब डॉटेड गई और इसके बाद इसका अगर आप सॉल्यूशन चेक करो, ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, अगर मैं इसमें ज़ीरो रख भी दूं तो ज़ीरो चालीस से बड़ा आएगा, छोटा आएगा, तो ये बात तो ट्रू हो गई। ये बात क्या हो गई? ट्रू हो गई। अब जब ये ट्रू है तो इसका मतलब ये नीचे की तरफ आ रही है, नीचे की तरफ आ रही है। वैसे इसको चेक करने की ज़रूरत नहीं, देखते ही पता लग जाता है भाई ये चीज़ इधर की तरफ है। आप ये बताओ, बस इतना बताओ, क्या इसके अंदर और ये शेडेड रीजन के अंदर कुछ कॉमन है? सर ये तो इस तरफ है और शेडेड रीजन उस तरफ है, तो आप क्या लिखोगे? It has no point in common. ध्यान से सुनो, अब ये इस तरफ है वो उस तरफ है, तो क्या कोई पॉइंट कॉमन आया? भाई ध्यान से देखो भाई, ये लाइन इस तरफ आ रही है, वो लाइन उस तरफ है, वो शेडेड रीजन है, ये अपना अलग एरिया है, वो अनबाउंडेड है, और ये जो लाइन हमने ड्रॉ करी इसका उससे कोई कॉमन पॉइंट नहीं है, it has no common point. और जब कॉमन पॉइंट नहीं होता तो आंसर होता है that means z has minimum value. तो z की मिनिमम वैल्यू होगी और 40 होगी वो, और किस पॉइंट पर होगी? 2,4 पर होगी। बात खत्म। क्लियर है ये वाली बात? 2,4 पर होगी, क्यों होगी? क्योंकि उसका कोई कॉमन पॉइंट नहीं है। अगर कॉमन पॉइंट आ जाता तब आंसर नहीं आता, इस बात को याद रखना। ठीक है भाई, तो कॉमन पॉइंट नहीं आना चाहिए, इस बात को याद रखो। चलो दो एमसीक्यू और देखते हैं, फिर इसे खत्म करते हैं। इस क्वेश्चन को जल्दी से ट्राई करो, एक मिनट का टाइम दे रहा हूँ, पानी भी लेता हूँ गिलास। चलो भाई शुरू करते हैं। आई होप ट्राई क्वेश्चन पढ़ा ही नहीं अभी तक। <laughs> कोई बात नहीं, आ जाओ। देखो भाई इस तरीके के एमसीक्यू ज़रूर आते हैं, क्योंकि आपके पेपर में अब आप बोलोगे सर अभी तो आप कम एमसीक्यू कराओगे, ट्राई कहाँ करने हैं। देखो भाई अभी इस क्लास के बाद शाम को एक LPP की पीडीएफ अपलोड हो जाएगी, उस पीडीएफ के अंदर कुछ एमसीक्यू होंगे, अच्छे खासे एमसीक्यू होंगे और सात आठ प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस होंगे। बस इतना कर लेना, बात बन जाएगी, इतने से बात बन जाएगी LPP में, और कुछ करने और सात आठ भी नहीं करने, तीन चार कर लेना अच्छे से। ठीक है, आ जाओ ये क्वेश्चन देखते हैं। The corner point of the bounded feasible region of LPP are this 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 zero zero two fifty zero two hundred and fifty zero one seventy five. अब आपको बोला है कि भाई z की जो वैल्यू है ना वो है a sorry two A X plus B Y, ठीक है, occur at this and this. अच्छा ठीक है भाई, z मैक्सिमम है, z क्या, ये क्वेश्चन बड़ा आता है पेपर में भाई, z मैक्सिमम है इस पर ढाई सौ कोमा जीरो पर और दो सौ कोमा पचास पर, तो आपको a और b में रिलेशन बताना है। ग्राफ तो खामा का घुमाने के लिए दे रखा है, तो कुछ मत करो, जब दोनों पर मैक्सिमम है, एक ही वैल्यू दो अलग अलग पॉइंटों पर हो सकती है क्या? हो सकती है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें भाई, हो सकता है दो अलग अलग आंसर आ रहे हैं तो आने दो। तो अब एक बात समझना, अगर इन दोनों पर मैक्सिमम है ना, कहाँ है 200 और 250, 250 जीरो और दो सौ पचास, ध्यान से सुनना, अगर इस पे भी मैक्सिमम है, इस पे भी मैक्सिमम है, तो ये जो लाइन बन रही है ना, इस पूरी लाइन पर मैक्सिमम होती है वैल्यू, इस बात को याद रखना, पूरी लाइन पर मैक्सिमम होती है, पूरी लाइन पर, अगर ऊपर और नीचे दोनों पे मैक्सिमम है तो। अब आ जाओ, पुट कर दो इसके अंदर एक एक करके भाई, टू ए एक्स की जगह ढाई सौ और वाई की जगह जीरो बराबर, अब टू ए एक्स की जगह दो सौ प्लस बी इंटू वाई की जगह पचास, सॉल्व कर दो, ढाई सौ दूनी पाँच सौ ए, और ये तो जीरो हो ही गया, 200 दूनी 400 ए और ये 50 बी, ठीक है भाई। अब देखो 500 ए में से 400 ए को क्या कर दो, माइनस, तो कितनी बार ए बचेगा सर, 100, 100 ए, और क्या बचा, 50 बी, क्या बचा, 50 बी। अब 50 दूनी 100, तो वैल्यू आ गई two A equal to B, two A equal to B, option number A is right. और कोई सा ऑप्शन है क्या? नहीं भाई। लो जी ऑप्शन नंबर ए राइट। कितनी देर लगी? अगर आप क्वेश्चन ध्यान से करोगे तो ज़्यादा देर लगेगी ही नहीं। ये देखो दो और क्वेश्चन है, फिर कॉर्नर पॉइंट दे दिया। अब मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ क्योंकि आसान है, सारे पॉइंट दिए हैं, ठीक है। इसके अंदर पुट करना है और बताना है किस पे मैक्सिमम होगा और किस पे मिनिमम होगा, ठीक है। बस ये क्वेश्चन है, बात खत्म। मैं तो कह रहा हूँ कि भाई इसको ध्यान से चेक करना और सबसे पहले मैक्सिमम इसी पॉइंट पर चेक करना, क्योंकि दो ऑप्शन आ रहे हैं इसके जैसे, ठीक है भाई। क्लियर है ये वाली बात, चेक करना है इसको अच्छे से, ओके। अब ये वाला मैं करवा देता हूँ। The corner point of the feasible region determine these constraints, ठीक है। तो आपको बताना है कितने कॉर्नर पॉइंट होंगे। तो भाई सबसे पहले x माइनस वाई ज़ीरो है, फिर two y x plus two है, और x और y ज़ीरो तो फर्स्ट क्वाड्रेंट के लिए होता ही है। तो एक रफली ग्राफ ड्रॉ करते हैं, इसको मैंने आपको बता ही रखा है कि कैसे ड्रॉ करना है। भाई x y से बड़ा और बराबर है, ये लाइन ओरिजिन से ही जाती है कुछ इस तरीके से, और किसकी तरफ मुंह खुला हुआ है सर, x की तरफ, तो इसका आंसर नीचे की तरफ होगा, ठीक है भाई। इसको ड्रॉ करना है, अब बिना छेड़े ड्रॉ कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। देखो भाई x की जगह ज़ीरो रख दो, y वन आ रहा है देखो, है ना। अब y की जगह ज़ीरो रखो, x माइनस का दो आ गया, x किसका दो आ गया, माइनस का दो आ गया। अब x अगर माइनस का दो आएगा, क्योंकि इधर जाएगा ना वो, ठीक है। अब क्या करना है, x की ज़ीरो पे वन, ज़ीरो पे वन लगभग यहाँ आएगा, सॉरी सॉरी ये माइनस वन है, ज़ीरो पे वन लगभग यहाँ आएगा, ठीक है। और x की वैल्यू माइनस टू पे ज़ीरो है, वो लगभग यहाँ आ जाएगी। तो ये कुछ इस तरीके से जाएगा, कुछ इस तरीके से जाएगा, देख सकते हो आप, ठीक है। अब जब ये कुछ इस तरीके से कनेक्ट करेगा, अब आप ये देखो ये इधर है और ये इधर है, तो ये वाली लाइन तो नीचे की तरफ जा, सॉरी सॉरी ये वाली लाइन जो गई है ये वाली, ये नीचे की तरफ है। तो इसकी बात करते हैं जो ये हमने बनाई है, इसमें भी आप ओरिजिन यूज़ कर लो, करो ओरिजिन ज़ीरो वाई की जगह ज़ीरो प्लस टू, तो आप बताओ ज़ीरो से बड़ा होता है क्या दो? यस, ये बात तो ट्रू है, तो ये आंसर भी नीचे की तरफ आएगा। तो जब ये भी नीचे की तरफ आ रहा है, ठीक है भाई, तो आंसर ये वाला होगा सारा, ये सारा। तो मेरे हिसाब से तो सिर्फ दो ही कॉर्नर पॉइंट दिख रहे हैं मुझे इसके अंदर, एक ये वाला, कलर चेंज कर देते हैं।
एक ये वाला, ठीक है, क्योंकि यहाँ से शुरू हो गया कॉमन होना, एक ये वाला, और आगे कोई स्टॉपेज है ही नहीं, अलग जा रहा है वो अलग जा रहा है, तो वहाँ क्या ही बोल सकते हैं हम। तो मात्र ये दो पॉइंट ही मुझे दिखाई दे रहे हैं जो अपने शेडेड रीजन में आ रहे हैं, तो इसका मतलब option number A is the right one. तो आई होप ये सारी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। पर जाने से पहले एक बार फिर से बता दूं कि भाई TELEGRAM का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए, यहाँ से आप पढ़ाई कर सकते हो। ठीक है भाई, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye and take care.